Hello friends, welcome to HP Study Hub. स्वागत है आपका HP Study Hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म में। तो आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा इंग्लिश ग्रामर के एमसीक्यूज क्वेश्चन। इससे पहले हमने इंग्लिश ग्रामर एमसीक्यूज का part 1 बनाया है। अगर अभी तक part 1 नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके part 1 को देख सकते हैं। तो आज इंग्लिश ग्रामर एमसीक्यूज का पार्ट 2 है और ये उन सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है जो तैयारी कर रहे हैं एचपी कांस्टेबल की, Forest Guard की और इसके साथ Himachal Pradesh Staff Selection Commission Hamirpur board के एग्जाम के लिए भी ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ठीक फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। बट बिफोर we go, अगर अभी तक आपने HP Study Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है then please do subscribe our channel and don't forget to press the bell icon button. घंटी को प्रेस करना ना भूलें ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियो और नोटिफिकेशन को आप मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। क्वेश्चन नंबर 1 ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। Her thinking leans dash democracy. ठीक है, ये प्रेपोजिशन से आपका ये क्वेश्चन है। ठीक है, तो आपने मुझे बताना है इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर क्या होगा। Her thinking leans dash democracy, उसकी जो सोच थी वो निर्भर करती थी डेमोक्रेसी के ऊपर। ठीक है, विद, टुवर्ड, फॉर और नन ऑफ दिस। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है इस क्वेश्चन का, आई होप आप ऑप्शन बी के साथ जाएंगे तो यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा toward. Her thinking leans to toward democracy. ठीक है, यहाँ पे निर्भर करेगी उसकी जो थिंकिंग थी, सेंटेंस का मतलब हुआ her thinking leans toward democracy, उसकी जो थिंकिंग थी, सोच थी, वो निर्भर करती थी डेमोक्रेसी पर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा टूवर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट अगेन आपका ये प्रेपोजिशन से क्वेश्चन है। यहाँ में आपसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में, he got too tired dash over work. ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा थक चुकी थी क्योंकि उसने ओवर काम कर लिया था। ठीक है, तो कौन सा प्रेपोजिशन यहाँ पे फिट बैठेगा, because of, because of, on या फिर फॉर। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहने वाला है, आई होप आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ना वो है ऑप्शन ए, बिकॉज ऑफ। वो बहुत थक चुकी थी क्योंकि उसने जो था ओवर वर्क, ठीक है, उसने एक्स्ट्रा काम कर लिया था, ज़्यादा काम कर लिया था। ठीक है, तो यहाँ पर बिकॉज ऑफ प्रेपोजिशन यहाँ पे फिट बैठेगा। ठीक है, बाकी जितने भी आपके प्रेपोजिशन है वो यहाँ पर फिट नहीं बैठेंगे। बिकॉज ऑफ, क्योंकि वो थक चुकी थी। ठीक है, तो इसलिए जो थी वो थक चुकी थी क्योंकि उसने ओवर काम, ओवर जो वर्क किया था। ठीक है, तो यहाँ पे आना था बिकॉज ऑफ। नेक्स्ट की बात करें, अगेन ये आपका प्रेपोजिशन से क्वेश्चन है। He crossed the broken bridge dash warning. ठीक है, उसने जो क्या हुआ ब्रोकन ब्रिज को क्रॉस किया, उसको वो वार्निंग के बावजूद भी। ठीक है, उसे वार्निंग दी गई थी फिर भी उसने क्या किया कि ब्रोकन ब्रिज को क्रॉस किया। आपके ऑप्शन है in spite of, in spite of, on या फिर अबाउट। फ्रेंड्स देखिए काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने हिंदी वे हिंदी वाला जब आपको मैंने इसका मीनिंग बताया तो मैंने इसका आंसर जो दे दिया था।
बावजूद भी, ठीक है, उसको वार्निंग के बावजूद भी उसने जो ब्रोकन ब्रिज था उसको क्रॉस किया। तो बावजूद के लिए फ्रेंड्स हम यूज़ करते हैं इन स्पाइट ऑफ, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिए इन स्पाइट ऑफ आएगा। एक और फ्रेंड्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है एरर के लिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन बन सकता है। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डिस्पाइट दिया होगा, इसका मतलब फ्रेंड आपका बावजूद ही होता है, तो डिस्पाइट के साथ हमेशा ही ऑफ नहीं आता है, ठीक है, ऑफ आता है हमेशा इन स्पाइट के साथ, ठीक है, डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आएगा, डिस्पाइट हमेशा अकेला आएगा, ठीक है। तो आप इन दोनों का डिफरेंस भी याद रखें, दोनों का मतलब होता है बावजूद, ठीक है। अगर इन स्पाइट अगर आप कहीं पे लिखते हो तो उसके साथ ऑफ प्रेपोजिशन का यूज़ करें, डिस्पाइट के साथ आप कभी भी ऑफ प्रेपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट की बात करूँ, यहाँ पे आपको एंटोनियम बताना है इम्पीरियल का, ठीक है, इम्पीरियल का मुझे आपने एंटोनियम बताना है। आपके given option A safeguard, option B endanger, option C hazard और ऑप्शन डी यहाँ पे है जियोपार्डाइज। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, जियोपार्डाइज जो है आपका डी ऑप्शन है। ओके, तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन, देखो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा इंपीरियल का मतलब क्या होता है। देखो फ्रेंड्स इंपीरियल का मतलब होता है संकट में, ये आपकी एक वर्ब जो है एक वर्ब है और इसका मतलब होता है संकट में, जब भी कोई आपका खतरे में होते है तो उसे बोलते हैं इंपीरियल, ठीक है, इंपीरियल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहने वाला है वो है आपका, देखो बी ऑप्शन को देखो एंडेंजर, तो ये भी खतरे का ही संकट से रिलेटेड आपका वर्ड है। हजार्ड का मतलब भी होता है जब आप किसी मुश्किल में होते हैं, खतरनाक सिचुएशन में होते हो उसे बोलता है। और जियोपार्डीज का मतलब होता है जब आप किसी संकट में होते हो। तो एंटोनियम यानी कि विलोम शब्द पूछा है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सेफ गार्ड। तो फ्रेंड्स अगर आप तीनों वर्ड्स को देखते हैं ऑप्शन बी, सी और डी को, तो इन तीनों का मीनिंग जो था वो निकल रहा है इस इंपीरियल वर्ड के सिमिलर। तो आप इस इजली से यहाँ पे इसको एलिमिनेट कर सकते थे और इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सेफ गार्ड करना किसी को, ठीक है, वो होगा इंपीरियल का एंटोनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर जो है आपका, इसके अंदर आपने मुझे बताना है ये वन वर्ड सब्सटीट्यूट है। और पेपर रिटन बाय हैंड, कागज जो आपका हाथ से लिखा जाए उसे क्या कहा जाता है? हैंडीक्राफ्ट, मनुस्क्रिप्ट, हैंडीवर्क या फिर थीसिस। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर रहेगा, आई होप आपने अटेम्प्ट किया होगा, ये पेपर जिसको रिटर्न किया जाता है हाथ के साथ वो होता आपका मनुस्क्रिप्ट, ठीक है। डिस्कस करते हैं बाकी को क्या कहा जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। हैंडीक्राफ्ट जो था फ्रेंड्स, इसका मतलब होता है activity involving the making of decorative, domestic और अदर ऑब्जेक्ट बाय हैंड, ठीक है। जब भी आप सजावट करते हो, ठीक है, बाय अपने हाथ से किसी पर्टिकुलर डोमेस्टिक थिंग्स की या फिर किसी वस्तु की, तो उसे कहा जाता है आपका हैंडीक्राफ्ट, ठीक है। सजावट को अपने हाथ से अगर आप किसी चीज़ की सजावट करते हो तो उसे कहा जाता है आपका हैंडीक्राफ्ट। मनुस्क्रिप्ट डिस्कस कर लिया हमने, अ बुक, अ डॉक्यूमेंट और ए पीस ऑफ म्यूजिक होता है जो कि रिटर्न किया जाता है by hand rather than typed और प्रिंटेड। आप इसको अपने हाथ से लिखेंगे बिना विदाउट किसी टाइपिंग का यूज़ किए या फिर किसी प्रिंटेड डॉक्यूमेंट आपके इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किए बिना। तो मनुस्क्रिप्ट जो हाथ से डॉक्यूमेंट लिखा जाता है उसे कहा जाता है। नेक्स्ट फ्रेंड्स आपका ऑप्शन हैंडीवर्क, तो हैंडीवर्क कहा जाता है मेकिंग थिंग्स बाय हैंड, जब आप हाथों के जरिए किसी चीज़ को बनाते हैं उसे कहा जाता है हैंडीवर्क, ठीक है। नेक्स्ट आपका थीसिस, तो थीसिस होता है फ्रेंड्स स्टेटमेंट और theory that is put forward as a premise to be maintain of proved. देखो फ्रेंड्स थीसिस उसे कहा जाता है जब आप अपनी थ्योरी को सिद्ध करने के लिए या फिर उसको आप स्ट्रॉन्ग पॉइंट पुट करने के लिए जो भी आपने थीसिस बताई होती है, तो उसके लिए जो आप जो भी आगे डाटा पुट करते हो उसे कहा जाता है थीसिस, ठीक है। ये भी आप याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगेन आपका ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूट वर्ड है, आपने मुझे यहाँ पे बताना है something that can be heard, जो कुछ भी सुना जा सके उसे क्या कहा जाता है, जो आपको आसानी से सुनाई दे उसे क्या कहा जाता है। Option A auditory, option B audio visual, option C audible या फिर option D audition. I hope काफ़ी सिंपल क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो friends something that can be heard, जो आपको आसानी से सुनाई दे उसे कहा जाता है आपका ऑडिबल, ठीक है। बाकी ऑप्शन को भी डिस्कस कर लेते हैं। देखो फ्रेंड्स ऑडिटरी का मतलब होता है ऑप्शन जो ए है relating to the sense of hearing, ठीक है। ये आपका सेंस होता है रिलेटिंग, जो आपका सुनने के सेंस है उसको कहा जाता है ऑडिटरी। ऑडियो विजुअल होता है फ्रेंड्स, नाम से लग रहा है ऑडियो मतलब जिसे आप सुन सके, विजुअल जिसका मतलब आप देख सके। तो जहाँ पे साइट एंड साउंड यानी कि देखने की और आपके सुनने की दोनों टाइप से अगर आप किसी चीज़ को देख भी सके सुन भी सके तो वहाँ पे आ जाता है आपका ऑडियो विजुअल। ऑडिबल हमने डिस्कस कर लिया, एबल टू हर्ड जो सुनाई देने योग्य हो उसे कहा जाता है आपका ऑडियोबल, ठीक है। ऑडिशन होता था पावर ऑफ हियरिंग और लिसनिंग, ठीक है, सुनने और आपके देख हियरिंग है ना, देखने की जो, अ, पावर होती है उसे कहा जाता है आपका ऑडिशन, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप इसे भी याद रखें। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपने करेक्ट स्पेल बताने हैं इन चार में से कौन से करेक्ट स्पेल है लाइवलीहुड के, ठीक है। लाइवलीहुड के जो आपने मुझे करेक्ट स्पेलिंग बताने हैं इन गिवन ऑप्शन में से, ठीक है, जिसका कि हिंदी में मतलब होता है आजीविका, ठीक है, आजीविका, ठीक है। तो आजीविका का मुझे आपने बताना है मतलब क्या होता है, यहाँ पर उसके करेक्ट स्पेलिंग बताने हैं, ठीक है, लाइवलीहुड के। ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ, ठीक है। ये आपका आज का होमवर्क रहा, आपने मुझे लाइवलीहुड के जो करेक्ट स्पेलिंग है ये मुझे अपने कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये आपका फ्रेंड्स आपका एरर से क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में एरर भी पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको एक स्टेटमेंट दी होगी, आपने मुझे बताना है गिवन स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है या फिर ये सारा सारा का जो सारा सेंटेंस है वो आप बिल्कुल करेक्ट है। तो I have two sister in laws whose husbands are all well settled, ठीक है, मेरी जो है दो बहनें हैं और उनके जो हस्बैंड्स हैं, ठीक है, आर वेल सेटल्ड, वो क्या है वेल सेटल्ड है, ठीक है, वेल सेटल्ड थे या वेल सेटल्ड थी, ठीक है। आपके option A I have two sister in laws whose husbands और आर वेल सेटल्ड या फिर ऑप्शन डी नो एरर। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है, ठीक है, वो रहने वाला है आपका option B two sister in laws. Friends ये आपका इस-, इसलिए इनकरेक्ट है क्योंकि फ्रेंड्स कभी भी आपका टू सिस्टर्स इन लो नहीं होता है, सिस्टर्स आता है यहाँ पे, ठीक है, सिस्टर्स होगा, ठीक है, यहाँ पे लोज नहीं आना था। आप देख सकते हैं चेंज किया जाता है, सिस्टर इन लो आपका इनकरेक्ट वर्ड होता है, इसको ऐसे लिखना जाना था सिस्टर इन लो में, ठीक है, तो याद रखिए। बाकी आपका सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पे आना था I have two sisters in law whose husband are well settled, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन पता लग गया होगा। यहाँ पे जो एरर था वो था पार्ट बी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगेन आपका ये एरर से क्वेश्चन है और आज के लास्ट क्वेश्चन है। आपने मुझे बताना है cattle are sorry cattles are grazing in the meadows near our farm, ठीक है। कैटल जो थे वो चर रहे थे हमारे नियर जो फार्म थी वहाँ पे। तो यहाँ पे आपका कौन सा पार्ट है इसमें आपको एरर दिख रहा है इन गिवन ऑप्शन में से, या फिर ऑप्शन ई जो है नो एरर। तो इसका राइट आंसर रहने वाला है, आई होप आपने अटेम्प्ट किया होगा, और इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स वो है ऑप्शन ए। कैटल्स फ्रेंड्स कोई वर्ड नहीं होता है, कैटल होता है, ठीक है। कैटल ऐसे लगा के आप इसे प्लूरल नहीं कर सकते, कैटल हमेशा कैटल ही रहता है, ठीक है। तो कैटल्स कोई वर्ड नहीं होता है, इसलिए जो होता है राइट आंसर होगा इसका कैटल। आपने इसको कैटल करना है, आप देखते हैं यहाँ पे चेंज करना है अपने कैटल्स को कैटल में, क्योंकि cattle are one of those collective noun which though singular in form are always used as plural, ठीक है। आपका ये प्लूरल की फॉर्म में भी कैटल यूज किया जाएगा और सिंगुलर की फॉर्म में भी कैटल यूज किया जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट था फ्रेंड्स ये एरर, आई होप आपने अटेम्प्ट किया होगा इसको राइट। तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन ए, कैटल्स को आपने यहाँ पे एलिमिनेट करना था, यहाँ पे सिर्फ कैटल आना था, कैटल्स नहीं आना था, ठीक है। तो आई होप फ्रेंड्स आपका ये लेक्चर काफ़ी अच्छा रहा हो, काफ़ी अपने यहाँ पे क्वेश्चन जो से अटेम्प्ट किए हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड सर्कल के साथ जरूर शेयर करें। जो भी आपकी रिकमेंडेशन हो, इस वीडियो में कुछ चेंज चाहते हो, कुछ बदलाव चाहते हो, कुछ और डिटेल में समझाना चाहते हो, तो आप वो भी अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तब तक के लिए फ्रेंड्स अपना ख्याल रखें, सेफ रहे, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।